हेलो दोस्तों आप सभी को जय मसी की स्वागत किया जाता एक नए वीडियो में वीडियो को पूरा देख लेना और आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी आज एक मसीही जब येसु मसीह का आगमन होने वाला है तो आप मसीही पाप में गिर्ता चला जा रहा है मेरी बात को याद रखना मसी भाई और वहनों अगर आपका उधार नहीं हुआ होगा तो आपको बहुत बड़ी हान उठानी पड़ जाएगी तो आपको उसी आग की जील में डाल दिया जाएगा जहाप धन्वा नभी भी मौझूद है अगर एक बार उस नर्क में चले गए तो आपको वहाँ कोई दूसरा सुसमाचार नहीं सुनाया जाएगा तो आपको सारे रास्ते दर्वाजे बंध हो जाएगे तब आपको उसी अनर्तकाल की आग में जलना पड़ेगा तब हया दया मया से काम नहीं चलेगा तब आपको उसी अनर्तकाल की आग में जलना ही पड़ेगा इतनी भायानक जीलों की उस जील में करोड़ों सेकड़ों तलगती होंगी इतना हाहाकार मच्चा होगा इसु ने कहा था अकास और प्रित्वी टल जाएंगी मगर यह मेरी बाते कभी ना टेलेंगी इसु ने जो कहा है अपने वच्छन में वह होके ही रहेगा फैसलाब आपके हाथ में है बताना मेरा काम है जो परमेस्वर ने मुझे प्रकाशन दिया है फैसलाब आपके हाथ में है स्वर्ग जाना चाहते हो कि नर्ग जाना चाहते हो वचन एक जैसा है सबके लिए हैं मसी पर विश्वास करता हो चाहिवा अन्य जाती हो जैसे मत्टी बारा का 36 वचन में लिखा हुआ है और मैं तुमसे यह कहता हूँ कि जो रूप से सिच्छा देती है चाहिवा मसी पर विश्वत करता हो चाहिवा अन्य जाती तब आपको जब परमेश्व रंतीम न्याग करेगा स्वाच सिंगहासन के सामने और जो जो मनुष्य अपने मुझ से गालिया देते हैं और गंदी बाते अपने मुझ से निकालते हैं एक अपना अपना लेखा परमेश्व के सामने देंगे अभी आपके पास अउसर है संभल जाओ और बचा लोगने आपको नर्क जाने से कि वह एक दो दिन के लिए युगान्यू के लिए नर्क में डाला जाएगा तैयार हो जाओ और हरा तो उस सैटान को वचन से इसलिए पोल तलवारों लड़ाय करके नहीं हराया जा सकता है सिर्फ उसको वचन से हराया जा सकता है जो मसीही वचन में मजबूत होगा वही सैटान को हरा पाएगा और जो मसीही वचन में कम्जोर होगा वहीं उस सैटान की जाल में फस जाएगा इसलिए बाइबल पढ़ो यहां मसीव लोरे उड़ेले जाएंगे बाइबल में बताती है एक बार मरना और फिर उसका निया करना भजुरूरी है यह सुरु सक्तिमाद पर्भू परमियसर तेरे कारी बड़े और अद्भूत हैं है युग युग के राजा तेरी चाल ठीक और सच्ची है मगर आज मनुसे सच्चाई को अंदेखा कर रहे हैं परमियसर नहीं चाहता है कि कोई भी वेक्त नर्क जाए परमियसर के साथ स्वर्ग जाए और अनंतकाल का जीवन पाए परमियसर यह नहीं चाहता है कि कोई भी मेरे बेटे बेटिया नर्क जाए सबको मन फिराने का उसर दिया जाए अगर आपके प क्योंकि अगर आपका नाम जीवन की पुस्तक में लिखा हुआ ना होगा तो पहले तो परमियस्वर आपको साथ साल के लिए इसी पृतिवी पर तड़ पाएगा और फिर उसके बाद उसी अधार पर परमियस्वर आपको नर्क में फैक देगा जाकि आख कभी नहीं और कीड़े कभी नहीं मरेंगे तो क्या हाल होगा उस व्यक्ति का जो व्यक्ति मनर्क में जाएगा कीड़े नहीं मरेंगे और आख कभी नहीं बुझेगी अगर एक बार उस नर्क में चले गए तो आपको वहां से कोई निकालने नहीं आएगा उस धन्वान की तरह एक बु पुर्जी श्र ने आप को चुना हैं पिर उसने मुझ से का स्था कि बातों को बंद मत कर क्योंकि समध्ञ निकट है जो अन्याय करता है states और जो मलीन है वा मलीन ही बना रहे। और जो पवित्र वह पवित्र ही भना रहें देख मैं सीख रही आने वाला हूँ इसु सवाप के रहे हएं कि मैं बहुत जलदाने वाला हूं और हर एक काम के नुसार बदला देने के ल्यक्लिज प्रतिफ़ाल मेरे पास है जो अपको कर रहे हैं वाप परमयसौर गिन गिन के लिस्ट बना रहा है जब आपका निया किया जाईगा आपको गसीट कर आपको नर्क में फैक देंगे इतनी भायानक सजा इतना भायानक डंड देगा परमेसर आज लग ये सुमसी को खिलोना बना के रख दिया है कि ये सुमसी है ही नहीं परमेसर ही नहीं तब आपको वहां सब कुछ पता चल जाएगा तब आग भी जलाएगी और चिले अभी नहीं मरेंगे जिस चमली पर आपको घमंड है एक दिन परमेसर आग में जिन्दा जलाएगा इतनी भयानक जील होगी तब आपको मन फिराने का उसर नहीं दिया जाएगा क्योंकि आज का सारा का सारा संसार उस दुष्ट के वस में पड़ा हुआ है जिसे परमेसर ने कट गया है जैसे लिखा यह साया की पुस्तक में यह बोर के चमकने वाले तारे त्युक क्यों कर अकास से गिर पड़ा है तुझो जात जात को हरा देता था अब तो कैसे काट के भोवी पर गिरा दिया गया है परमेसर ने सैतान को पवित्र स्वर्गदूत के रूप में भ्लेधार गया और वांपरमेसर से भूंचे सिंगर्घासल पर विराज मनोना चाहता था परमेसर जानता था कि इसके यराद में ठीक आ रहे हैं वह और मर पर्भिरेख होका सिंगरसन ने पहले ही से कर दिया था जैसे प्रकासित्वा की बीस अध्या के चोदर पंद्रावचन में लिखा हुआ है हम पढ़ देते हैं वैबल से पुरूफ आपके लिए और मिर्ति और अधलोग की आग की जील में डाले गए या आग की जील तो दूसरी मिर्ति है और जिस किसी का अगर आपका नाम जीवन की पुस्तक में लिखा हुआ ना मिला वा आग की जील में डाला गया देखिए अगर आपका उधार नहीं हुआ होगा और संसारिक जीवन विता रहे हो अगर आपका नाम जीवन की पुस्तक में लिखा हुआ ना होगा तो उसे स्वर्वदूत उठ जाकर आग की जील में डाल देंगे जहारोना और दात मिशना होगा जहां आग भी जड़ाएगी और कीले भी काटेंगे बड़े-बड़े कीले होंगे फिर सेवासे कोई निकालने के लिए नहीं जाएगा अगर एक बार उस नर्क में चले गए तो हमेशा के लिए गए अभी या उसर है और समल जाओ वाचन कहता है जीवतिया परिमेशर के आट में पढ़ना है